हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है Achievement Point यानी कि एपी में। आज हम लोग Class 6 का Science का चैप्टर 8 का Body Movement का Lecture 2 डिस्कस करने जा रहे हैं। Lecture 1 ऑलरेडी आ चुका है और आप लोगों में से बहुत लोग देख भी चुके हैं, और जो नहीं देखे हैं वो जल्द से जल्द जाकर Lecture 1 को देख लें ताकि आपको Lecture 2 अच्छे से समझ आ सके। Lecture 1 में हम लोगों ने डिस्कस किया था लोकोमोशन और उसके बाद locomotion in human body like human skeleton, skull, rib cage, backbone, limbs, arms, इन सभी के बारे में हम लोगों ने बहुत ही अच्छी तरह से डिस्कस कर चुका है। आज हम लोग जा रहे हैं टाइप ऑफ जॉइंट्स को स्टडी करने। आज का हम लोग का पॉइंट है type of joints. Mainly joint जो होता है वो दो टाइप का होता है। First is movable, movable and second is immovable. Clear? Joint कितने टाइप के होते हैं? दो टाइप के, मूवेबल एंड इमूवेबल। मूवेबल यानी कि वैसा चीज़ जो कि मूव कर सकता है, that means वैसा जॉइंट जो क्या कर सकता है, मूव कर सकता है। किसके बीच? दो बोन के बीच या कार्टिलेज के बीच। यानी जब कोई दो बोन आपस में मूव करता हो या बोन विथ कार्टिलेज मूव करता हो तो वो किस टाइप का जॉइंट कहलाएगा? मूवेबल जॉइंट कहलाएगा। क्लियर है? ये मूव करने वाले जो जॉइंट होते हैं वो भी डिफरेंट टाइप के होते हैं। तो देखते हैं कितने टाइप के होते हैं और कौन-कौन से टाइप के होते हैं। Type of movement of joints, सबसे पहला है हिंज जॉइंट। हिंज जॉइंट क्या है? जब movement only in one plane, uh, plane backward and forward हो तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे? Hinge movement. That means अगर कोई बोन जस्ट लाइक एक स-, इस प्लेस से आगे जा रहा हो और फिर पीछे आ रहा हो तो इसको हम लोग बैकवर्ड और फॉरवर्ड बोलते हैं, और इसी टाइप के मूवमेंट को हम लोग हिंज मूवमेंट बोलते हैं। फॉर एग्जांपल हम लोग के पैर का मूवमेंट, तो पैर में जो हम लोग का नी है तो इस जगह से जो मूवमेंट होता है इस मूवमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं? Hinge movement. सिमिलरली हाथ में एल्बो में मूवमेंट जो एक डायरेक्शन में ही मूव करता है, जस्ट हाथ को जिस टाइप से हम लोग ओपन कर सकते हैं और खोल सकते हैं, तो ये मूवमेंट क्या हो गया? हिंज मूवमेंट हो गया। एग्जाम्पल एल्बो का जॉइंट, नी का जॉइंट, जो उंगली के बीच होता है, फ्लेंज का भी जो जॉइंट होता है, वो सारे जॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं? हिंज जॉइंट बोलते हैं।
यहाँ देखिए, इस ये क्या है, एक हाथ का फिंगर का बोन्स है और इस बोन्स को हम लोग बोलते हैं फ्लेंज। ये फिंगर्स के जो भी बोन है इसको क्या बोला जाता है, फ्लेंज। और इस फ्लेंज में जो हम लोग का मूवमेंट होता है ये किस टाइप का होगा मूवमेंट, ये होगा हिंज मूवमेंट होगा। लेकिन क्या आपने सोचा है अगर ये एक सिंगल बोन रहता तो क्या हो सकता था? क्या हम लोग किसी भी चीज़ को, को उठा सकते थे? क्या हम लोग किसी भी चीज़ों को पकड़ सकते थे बिना फिंगर में जॉइंट हुए, वो भी हिंज जॉइंट हुए? क्या हम लोग किसी भी वर्क को कर सकते थे अपने हाथ में? नहीं, ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता था। सो, हम लोग के हाथों का जो जॉइंट है यानी फिंगर का जो जॉइंट है जिसको हम लोग फ्लेंज फिंगर भी बोलते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा कंपलसरी है। क्लियर? नेक्स्ट है ball and socket joint. Just ये एक सॉकेट की तरह रहता है और इस सॉकेट के अंदर में एक बॉल जॉइंट होता है जो दूसरे बोन से कनेक्टेड होता है। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे इस फिगर को देख सकते हैं, ये एक बॉल एंड सॉकेट जॉइंट का एग्जाम्पल है। इसके ऊपर का ये अलग बोन है और ये नीचे का एक अलग बोन है। ये सॉकेट बॉल और सॉकेट, ये ऊपर वाला बॉल है, सॉकेट है और नीचे वाला बॉल है। ये एक दूसरे को कम्प्लीटली मूव करने में, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक कम्प्लीटली मूव कर सकता है, तो इससे मूव करने में बहुत ही आसानी होता है। ये एक सर्कुलर मूवमेंट किया जा सकता है। ये मेनली एग्जांपल है इसका हम लोग का शोल्डर। इस फिगर में देखिए, इस जगह पे हम लोग का जो मूवमेंट होता है, इस मूवमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। क्यों? क्योंकि हम लोग पूरे हाथ को सर्कुलर फॉर्मेट में पूरा इस तरह से एक रोटेशन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक बॉलर जब बॉल फेंकता है तो अपने हाथ को कहाँ से घुमाता है, वो इसी बॉल एंड सॉकेट जॉइंट की मदद से घुमाता है। और उसके आगे इस जगह पे जो जॉइंट है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, हिंज जॉइंट बोलते हैं, जो कि अभी कुछ देर पहले मैं बता चुका हूँ। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है ग्लाइडिंग जॉइंट्स। ग्लाइडिंग ये कुछ स्लाइडिंग की तरफ फील हो रहा है, हाँ ये स्लाइड ही करता है। ग्लाइडिंग क्या करता है, स्लाइड करता है। यानी दो बोन जब आपस में स्लाइड करता है तो इस टाइप्स के बोन को हम लोग क्या बोलते हैं, ग्लाइडिंग जॉइंट बोलते हैं। फॉर एग्जांपल रिस्ट, यानी हम लोग के हाथ का कलाई, इसमें और पैर में जिस टाइप का जॉइंट होता है वो क्या कहलाता है, ग्लाइडिंग होता है। एक्चुअली हम लोग के जो फिंगर्स हैं तो फिंगर्स में आगे में जाने के बाद यहाँ पे जो कलाई में जो बोन्स होते हैं आपस में एक दूसरे से स्लाइड करते हैं। ये इस टाइप से आपस में ये इस साइड मूव करता है, ये इस साइड मूव करता है, इस तरह से स्लाइड करता है। और इस तरह के जो जॉइंट होते हैं उसको हम लोग क्या बोलेंगे, ग्लाइडिंग जॉइंट। नेक्स्ट है पाइवोटल जॉइंट। पाइवोटल जॉइंट यहाँ पे आप देख सकते हैं पाइवोटल जॉइंट जो कि हम लोग के क्या यहाँ पे है, नेक में है, जिसकी वजह से हम लोग अपने माथा को, हेड को राइट लेफ्ट अप डाउन ये मूव कर सकते हैं। क्लियर? ये हम लोग को अलाउ करता है movement backward and forward, turn right and left. Next type है इमूवेबल जॉइंट, जिसको हम लोग फिक्स जॉइंट भी बोलते हैं। यानी कि कुछ ऐसा भी जो बोन का जॉइंट होता है जो फिक्स होता है, कभी भी मूव नहीं करता है, एक जगह से दूसरे जगह मूव नहीं करता है। तो इस टाइप के मूव को जॉइंट जो होता है उसे हम लोग क्या कहेंगे, इमूवेबल जॉइंट या फिक्स जॉइंट। अभी इस टाइप का जॉइंट कहाँ पे होता है, तो इस टाइप का जो जॉइंट होता है वो जनरली हम लोग के स्कल में होता है या जॉ में होता है या इन, इन सभी जगह पे हम लोग देख सकते हैं, यानी अपनी फेस। आइए आपको फिगर से समझाता हूँ। ये देखिए, Lecture 1 में हम लोग डिस्कस किए थे इस स्कल के बारे में और आपको बताया था कि ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप का प्लेट है जो आपस में जुटा होता है। तो क्या ये प्लेट आपस में मूव करता है? नहीं, ये प्लेट आपस में मूव नहीं करता है। तो ये किस टाइप का हुआ, ये फिक्स हो गया। ये किस टाइप का हो गया, तो फिक्स जॉइंट हो गया, यानी इमूवेबल जॉइंट हो गया। क्लियर? नेक्स्ट है स्केलेटन। क्या आप लोगों ने सोचा है कि हम लोग का जो बॉडी है उसके अंदर का जो बोन है वो कैसा दिखता होगा? वो कुछ इस टाइप का दिखता है। ये आप फिगर देख सकते हैं। ये कोई घोस्ट नहीं है, कोई भूत नहीं है, ये जस्ट क्या है, हम लोग सभी के बॉडी के अंदर में होने वाला एक बोन का स्ट्रक्चर है, एक फ्रेमवर्क है, और इसी फ्रेमवर्क को हम लोग क्या बोलते हैं, स्केलेटन बोलते हैं, यानी कि कंकाल बोला जाता है। क्या आप लोगों ने कभी अपना एक्सरे देखा है या किसी का एक्सरे देखता है? क्या आपको अपना बॉडी एक्सरे में दिखता है या फिर बोन दिखता है? तो हम लोग का क्या दिखता है, बोन दिखता है, जो कुछ इस टाइप से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। क्लियर? नेक्स्ट है कार्पल्स। जो हम इस जगह पे ये बोन्स जो आप लोग देख रहे हैं जो फिंगर के पहले का है, इन सभी बोन को हम लोग क्या बोलते हैं, कार्पल्स बोलते हैं। और इससे और इसके आगे वाले बोन को, तो ये क्या बोन, इस बोन को हम लोग फ्लेंज बोलते हैं, इसको फ्लेंज बोला जाता है। और उससे पहले वाले को कार्पल्स और मेटाकार्पल्स बोला जाता है। क्लियर? यानी रिस्ट वाला जो, यहाँ रिस्ट का जो बोन्स होता है उसको हम लोग कार्पल्स बोलते हैं और ये मेटाकार्पल्स होगा। क्लियर? सो कार्पल्स, फ्लेंज और मेटाकार्पल्स। क्लियर है? ये क्या है, फर्स्ट का जो फिंगर्स है जो हम लोग काउंट करते हैं वन टू थ्री मैथ का कैलकुलेशन में, या फिर जिसको हम लोग फोल्ड करते हैं वो क्या है, फ्लेंज है। उससे पहले जो हम लोग का पाम है, पाम में जो बोन होता है उसको क्या बोलेंगे, मेटाकार्पल्स। और उससे ऊपर जो हम लोग का रिस्ट है, उस रिस्ट में जो बोन है उसको क्या बोलेंगे, कार्पल्स। क्लियर है? नेक्स्ट है रिब केस, जिसको हम लोग Lecture 1 में बता चुके हैं, तो आप इसके बारे में Lecture 1 में देख सकते हैं। नेक्स्ट है शोल्डर बोन, इसके बारे में भी मैं Lecture 1 में बता चुका हूँ। और ये, ये वही प्लेट है जिसके बारे में हम लोग डिस्कस किए थे Lecture 1 में। क्लियर? तो इसे आप लोग अगर नहीं देखे हैं अब तक तो ज़रूर जाके देखें। ये है पेल्विक बोन, यानी कि जो हम लोग का हिप में बोन होता है जिसके मदद से हम लोग बैठते हैं और हम लोग की बॉडी का सारा वेट इसी बोन के ऊपर होता है, इसे हम लोग पेल्विक बोन बोलते हैं। अगेन इसके बारे में हम लोग अच्छे से Lecture 1 में डिस्कस कर चुके हैं, तो आप इसे भी Lecture 1 में देख सकते हैं। नेक्स्ट है बैकबोन, ये भी Lecture 1 में डिस्कस किया जा चुका है। आपको वहाँ पे बताया गया था कि देखिए छोटे-छोटे बोन्स इस तरह से होते हैं, देखिए इसमें कितने सारे छोटे बोन्स आपस में जुटे हुए हैं। ये बोन एक्चुअल में इस जगह, अ, बहुत सारे छोटे बोनों से रहता है, लेकिन धीरे-धीरे ये बोन जब हम लोग बड़ा होते हैं तो आपस में कुछ-कुछ बोन जुट जाता है। फॉर एग्जांपल ये बोन जो है यहाँ पे बहुत सारा छोटा-छोटा बोन होता है और आ-, जब बड़ा होते हैं तो ये धीरे-धीरे आपस में जुट के एक हो जाता है। और ये एक ऐसा है बोन जो हम लोग को, हम लोग के बॉडी में किसी भी तरह का यूज नहीं है, लेकिन ये दिखाता है कि जब हम लोग आदि मानव थे, यानी कि हम लोग मंकी से कैसे आदमी में डेवलप किए, तो उस समय ह्यूमंस का जो टेल होता था, पूंछ होता था, वो इसी से आगे निकलता था, जो धीरे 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 ख़त्म हो गया और इस चीज़ का अब हम लोग के बॉडी में कोई यूज नहीं रहा। क्लियर? स्कल, इसके बारे में भी Lecture 1 में डिस्कस किया जा चुका है।
नेक्स्ट है कार्टिलेज। कार्टिलेज जो क्या होता है, ये एक सॉफ्ट बोन होता है। जैसे हम लोग अपने कान में देख सकते हैं, आप लोग अपने कान को छू के देखिए, क्या इसको, इस कान में आपका, आपके अपने कान में आपको बोन का फीलिंग हो रहा है? ये जो हल्का फुल्का सॉफ्ट बोन लग रहा है, यही क्या है, कार्टिलेज है। ये हार्ड बोन नहीं होता है, सॉफ्ट बोन होता है। सो कार्टिलेज क्या है, सॉफ्ट बोन है। क्लियर। ये जनरली आपको आपके कान में और नोज़ के ऊपर में ये देखने को लिए मिलेगा। Apart from this, that means ear और नोज़, आप इसके डिफरेंट डिफरेंट जॉइंट के बीच में भी देख सकते हैं, जान सकते हैं। अगर आप लोग अपना या किसी भी एक्सरे को देखते हैं तो उसमें आपको यहाँ पे एक पतला सा बोन टाइप में दिखेगा, वो, वो उसी बोन को भी हम लोग कार्टिलेज बोन भी कहते हैं। सो कार्टिलेज क्या है? Cartilage is a soft, elastic and flexible contact, connective tissue. ये क्या है? एक सॉफ्ट, इलास्टिक और फ्लेक्सिबल कनेक्टिव टिश्यू है that protect bone from rubbing against each other. जो एक बोन को प्रोटेक्ट करता है किस चीज़ से? रब करने से, यानी कि घिसने से, ताकि जो दो बोन है वो आपस में न घिस जाए, इसलिए एक सॉफ्ट बोन क्या करता है? प्रोटेक्ट करता है, जो कनेक्ट करता है दोनों बोन्स को। क्लियर? कार्टिलेज क्लियर है? ये देखिए, इस जगह आप अच्छे से कार्टिलेज को देख सकते हैं और समझ सकते हैं। जैसे कि आपका कान और ये दो बोन के बीच का जॉइंट, जहाँ पे ये वाला पोर्शन जो है, ये वाला पोर्शन है, ये क्या है? एक कार्टिलेज है। क्लियर? तो कार्टिलेज क्या है? सॉफ्ट बोन है, जो हम लोग को कहाँ पे मिलेगा? नाक में, कान में और दो बोन के जॉइंट के बीच में भी मिलता है। क्लियर? सो इस तरह से हम लोग ने बॉडी के जॉइंट के बारे में, किस जगह पे किस टाइप का जॉइंट है और जॉइंट का किस टाइप से मूवमेंट होता है, बॉडी का क्या स्केलेटन है, ये सारे चीज़ के बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। और अब इसका अब बच गया लोकोमोशन इन एनिमल, जिसे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर, लेक्चर थ्री में डिस्कस करेंगे और ये आपका फाइनल लेक्चर होगा। सो, इसी के साथ आज के लेक्चर को यहीं पे बंद करते हैं। Thank you and for more update like, share and subscribe.